विश्कार दोस्तों मेरा नाम है मिथोन और आप देखना शुरू कर चुके हैं बैक टू बुक जहां मैं आज आप लोगों को जनवरी 2020 से अक्टूर 2020 तक के सारे इंपोर्टेंट अफेर्स का जो स्रीज चल रहा उस स्रीज का आज पार्ट नहीं लेकर आया हूँ और इसे पह सार्ट करते हैं आज का पहला कौशन पूछा गया है कि महम्मद रफी को कि सराज के हाइकोट का मुख्य ने तक मुखेने थी निक्त किया गया है ठीक है तो देखिए जैसे मैं आप लोगों को बार-बार सावी वीडियो में बताता हूं तो आप जब भी कोई कॉस्चन को पढ़ते हैं तो उससे लिंक करके दूसरे कॉस्चन को पढ़ने का हैबिट बनाई है ठीक है तो देखिए यहां जैसे उडिसा की बात हुई तो उडिसा से लेटेड हम लोग जो पिछला वीडियो में जो कॉस्चन पढ़े हैं उसको एक बार फिर से हम लोग देखेंगे तो देखिए उडिसा में जो वर्चुल पुलिस इस्ट्रेशन की उडिसा के सीएम जो की नविन पटनायक हैं उनको पेटा दवारा हीरो टू एनिमोल एवार्ड से सम्मानित किया गया है उडिसा में मोजीवन परतिभा मनाया जाता है और उडिसा में उद्धकल दिवस मनाया जाता है ठीक है तो यह कॉस्चन जो था वो हम लोग पिसला वी से एक टॉप 15 mcq on precedent यानि भारत के राश्पती से जुड़े टॉप 50 mcq question upload किया हूं जो आगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप चैनल के प्लेलिस से जाके वीडियो को देख लें और हमारे कोमेंट सेक्शन में भी लिंक दिया हुआ वहां से भी आप व रुनाचल पर्देश था यानि इसका राइट एंसर हो जागा option number B नेश्ट देखिए नेश्टम पुछा गया है कि पिर्थवी दिवस कब मना जाता है बहुत important question है तो देखिए पिर्थवी दिवस जो है वो 22 अपरेल को मना जाता है ठीक है तो इसका राइट एंसर हो जाग को 20 स्वास्त दिवस मना जाता है और एक इस मार्च को अंतराष्टी वन दिवस मना जाता है यह चारों आप लोगों के लिए important है इसलिए आप लोग इसको आध कर लें पुछा गिया कि किस राज सरकार ने online coaching get set go का सुभारम किया था तो देखिए जब lockdown हुआ था तो उस टाइम करनाटिक के सरकार द्वारा online coaching के लिए get set go का सुभारम किया था यानि इसका राइट एंसर हो जाएगा option number a रिलाज में नेक्ट्स कोईट्स कूछा गैया है कि कौन सा राज कोरोना वायरस मुक्त होने वाला पहला राज बना था तो गोवा में प्रजेंट में कोरोना वायरस के पैसेंट हैं लेकिन सबसे पहले जो कोरोना मुक्त हुआ था वो गोवा ही था ठीक है तो देखिए फिर से मैं यहां पर एक बता दू कि गोवा से रिलेटेड जो कॉस्टन पड़े हैं तो देखिए गोवा में जो है वो कोविड-90 मरीजों के इलाज के लिए आयरुवेद का अपयोग करने वाला पहला राज बना था यानि कोविड-90 मरीजों के इलाज के लिए आयरुवेद का परियोग करने वाला पहला राज गोवा था गोवा में कोविड-90 सिल्फ एसेस्मेंट टूल लागू करने वाला पहला राज बना था भारत पहला तेरता हुआ घाट का उद्धाटन जो है गोवा में किया गिया है और गोवा से इंपोर्टेंट कॉशन पुछा जाता है कि गोवा मुक्ति दिवस कब मना जाता है तो जहां पर गोवा मुक्ति दिवस की बात की जाए तो वह 19 को मना जाता है और गोवा अस्थपना दिवस अगर पुछा जाए तो ओन तीस मईव случае होगा ठीक है तो आप लोगे को इस दोनों में कनफ्यूजन नहीं करना है अगर गोवा मुक्ती दिवस पुछा जाए तो 1961 होगा और गोवा स्थापना दिवस पुछा जाए तो 1987 होगा नेश्ट पुछा गया है कि किस राज सरकार ने नेश्ट कोविड नाइंटी योध्धा कलियान योजना शुरू की थी थी के तो एज्ट वीविल अभियान की शुरूआद किसके दौरा की गई थी यानि इसका राइट एंसर होगा ऑफ्षन नमबर ये ठीक है और अभियान जो शुरूआत की गई थी तो भारत में इसका ब्रांड मिस्टर जो था वह बाइचुंग भुटिया को बना गया था ठीक है तो देखिए यहां पर जैसे फीफा की बात भी तो फीफा का फूल फॉर्म होता है फेडरेशन इंटरनेशनल डी फुटबॉल एसोसियेशन ठीक है और इसका अस्थपना जो नाइनटीन जीरो फोर में किया गया था इसका हैट कौर्टर जो है फ्रांस प्रांच के पैरिश में नेक्ट कोशन देखिए नेक्ट को पुछा गया है कि इस राज सरकार ने सुझलम सफलम जल संचय योजना अभियान सुरुवात किया था को मंजूरी दी है तो सुजलम सफलम जल संचे अभियान योजना को मंजूरी देने वाला जो राज है वो गुजरात है यानि इसका राइट एंसर होगा बॉनेंट पर एक इंफरा रेट थर्ममेटर लगा रहता था और दोनद तरफ माईक्रोफोन शिस्टम लगा रहता था जिससे या बहार के वहान के अंदर से मौजूद व्यक्ति इससे से पूश्टाच की जा सकती थी ठीक है और इसके दवरा जो है थर्मल इस्क्रिनिक किया जाता था तो Sindicis का नाम घर्र और तो किसमों पूछा गया है कि किस टेंसर हो जाएगा option number B next question देखिए next नों पुछा कि आई एम एम ये के नए अध्यक्ष कौन बने है ठीक है तो आई एम एम एक नए अध्यक्ष जो है वो राकेश सर्मा बने है यानि इसका राइट एंसर होगा option number B और विके आदाओ के बारे में जानते होंगे ये रेलवे के अध्यक्ष है और राजी कुमार जो है वो नीति आयो के उपाध्यक्ष होते हैं वो भारत के परधान मंत्री हो सरकार ने एप्त मित्रा एप और हेल्फ लाइन नंबर लॉंच किया था तो करनाटक सरकार द्वारा एप्त मित्रा एप और हेल्फ लाइन नंबर नौट लॉंच किया गया था यानि इसका राइट एंसर हो जाएगा option number A नेक्ट क्वेशन देखिए नेक्ट क्वेशन पुछा कि यहां कि BWF के IM बेडमिंटन अभियान का ब्रांड बेस्टर कौन बना है था तो BWF के IM बेडमिंटन अभियान का ब्रांड मेस्टर जो हो बीवी सिंद्रु बना यानि इसका राइट एंसर हो जाएगा option number A नेक्ट क्वेशन देखिए नेक्ट क्वेशन पुछा गया है कि किस देश ने एक नई करेंसी DCEP लॉंच किया है ठीक है तो चाइनी चाइना की एक नई करेंसी डिजिटल करेंसी जो है वो DCEP लॉंच की गया यानि इसका राइट एंसर हो जाएगा option number B ये नेक्ट देखिए नेक्ट पुछा गया कि वर्ल्डफरेस फ्रीड़म में कौन सिर्षपे रहा है तो वर्लफरेस फ्रीड़म में जो है वो नार्वेश टॉप परर रहा है वो इसमें भारत का रहेंग जो है 142 है ठीक है तो यहां पे हम लोगोंको दोनों याद रखना ह कि पहला रेंग किसका है और भारत का रेंग कितना है यानि भारत का रेंग जो है वह बहुत ही खराब पुछा गिया है कि राश्टी पंचायती राज दिवस कब मना जाता है तो राश्टी पंचायती राज दिवस जो है वो 24 अपरेल को मना जाता है इसका राइट एंसर हो जाएगा option number D और option number A, B, C जो है उसके बारे में पिछला वीडियो में डिसकस कर चुका हूँ इसलिए आखंड सरकार दोरा संपर्क देदी मॉबाइल एफ लॉंच किया गया था यानि इसका राइट एंसर हो जाएगा option number B, C पुछा गया है कि माई बुक माई फ्रेंड अभियान किसने शुरू किया था तो माई बुक माई फ्रेंड अभियान जो है वो रमेश पोख्रियाल नि मानाया जाता है ठीक है अब देखिये एक खौंगजम दिवस मनाया क्यों जाता है तो खौंगजम दिवस जो है 1891 में मनीपूर एंगलो मनीपूर जो युद्ध हुआ था उसमें जो सहीद हुए थे तो उनहीं युद्धाओं के सरधानजली देने के लिए मनीपूर में नेक्ट देखिए नेक्ट पुछा गया है कि वर्चूल अदालतों के जरीए सुनवाई करने वाला पहला राज कौन बना है तो एक पूछला कॉस्टन में हम लोग पढ़े थे कि वर्चूल पुलिस इस्टेशन की अस्थापना जो है उड़ी सामेगी गई है थीडिन और Pूछ आप यहां पर पूछा गया कि वर्चूल अदालतों के जडिए सुनवाई करने वाला पहला राज कौन बना है तो बह्ते कमूनम्यूनिटी की कि शुरुवात कहां की गई थी तो भारत में जीयोटे कम्यूटी किचन की शुरुवात जो है वो उत्रपर्देश में की गई थी उत्रपर्देश में वाटसप सेवा दामिनी भुजल अधियम 2020 का आजन किया गया था ठीक है रेगिंग के मामले में इस्टेट टॉपर जो है यूपी है यानि यूपी में सबसे ज़्यादा रेगिंग के मामले सामने आये हैं और यूपी में डिफेंस एक्सबोर 2020 का आजन किया गया था ठीक है कि नेश्ट कुछा गया है कि कि सराज सरकार ने दवाओं की होम डिलेवरी देने के लिए धनवंतरी योजना की की गई ठीक है और असम से रिलेटेट हम लोग एक कौशन पढ़ते हैं कि असम जो है वह बर्सटवें गंतन दिवस यानि 2020 का जो गंतन दिवस हुआ था उसकी पैरेट में जो जहांकी निकली थी तो असम की जहांकी को पर्थम पुरुषकार मिला था और असम से रिलेटेट कोरणा मुक्त जीवन अभियान किस ने शुरू किया है तो पांच कदम कोरणा मुक्त जीवन अभियान जो है वह टाटा ट्रश्ड दोरा शुरू किया गया था यानि इसका राइट अन्सर हो जायाएगा option number B ठीक है और option number यह जो है मुहम्मद रफीक वो उडिशा के मुखिने आधिस हैं जो कि मैं पिसला question में बता चुका हूं और सरद अर्विन बोबड़े जो है परजेंट में भारत के कोबिट 90 के लिए पलाजमा थिरेपी सुरू करने वाला तो कोबिट 90 मरीज़ों के इलाज के लिए पलाजमा थैरेपी शुरू करने वाला भारत का पहला सरकारी एस्पेताल जो है वो केजी M.U. बना था यानि किंग जॉरज में जिकल युनिवर्सिटी जो की यूपी में कि किस राज सरकार ने महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना की सुरुवात की गई है देखिए बहुत ही इंपोर्टेंट कॉस्चन है महिलाओं के लिए जीवन सक्ति योजना की सुरुवात जो है वह मध्य परदेश में की गई थी यानि इसका राइट एंसर हो जाएगा option नमबर भी ठीक है अब देखिए जीवन सक्ति योजना है क्या तो इस योजना के तहट जो है वह सहरी बहरुजगार महिलाओं को को सूती कप्ले के मास्क बना कर वह परती मास्क 11 रुपय की दर से वह सरकार को बेचेंगे और सरकार जो है यह मास्क जो है वह इससे क्या है कि बेरोजगार महिलाओं की आर्थिक सहता भी मिलेगी और इस सरकार जो है उस मास्क को लोगों में बेच देंगे जिससे की आम लोगों में सस्ते मास्क जो है वह आसानी से मिल जाएंगे और बेरोजगार महिलाओं के लिए एक रोजगार भी मिल जाएगा ठीक है इसलिए एक लाग बारह टोटल पंजीकरंड किया गया है ठीक है और इसमें जो अभी तक टोटल कुल मास्क निर्मित जो है उद्ष लाग चोर आसी अजार साथ सो एकतर मास्क अभी तक निर्मित किया जा चुका नेक्ट को सनदेखिए नेक्ट पुछा गया है कि सार्ग के स्वास्त मंत् कि मेजवानी जो है वो पाकिस्तान करेगा यानि इसका राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन नमर भी नेस्ट कोचन देखिए और आज का लास्ट कोचन है पुछा गया कि किस राज ने कोविड-90 रोगियों की सुरक्षा के लिए कर्मी बोट रोबोट तेनात किया था ठीक है तो यह आज हम लोग का लास्ट कोचन था अधि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को सेर जरूर करें वीडियो को लाइक करें और अधि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तब चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद